नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Acharya jagendra Mishra में। 30 नवंबर 2020 को चंद्र ग्रहण पड़ रहा है। चार राशियों की लगेगी लॉटरी, चार राशियों की किस्मत खुलेगी और चार राशियों को होगा भयंकर नुकसान। जी हां दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Acharya jagendra Mishra में। आप दोस्तों, आज हम बताने जा रहे हैं कि अंतिम चंद्र ग्रहण 30 नवंबर 2020 को लगने जा रहा है। जी हां दोस्तों, यह चंद्र ग्रहण कई मामलों में विशेष है। खास बात दोस्तों यह है कि इस दिन कार्तिक मास की पूर्णिमा का पर्व भी है। कार्तिक पूर्णिमा का पर्व पड़ने के कारण इस ग्रहण का महत्व और भी ज्यादा बढ़ गया है। दोस्तों, चंद्र ग्रहण हिंदू कैलेंडर के अनुसार कार्तिक मास के शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा तिथि को लगने जा रहा है। इस बार का चंद्र ग्रहण वृषभ राशि में लगने जा रहा है। पंचांग के अनुसार इस दिन रोहिणी नक्षत्र रहेगा। दोस्तों बता दें कि 30 नवंबर को पड़ने वाला चंद्र ग्रहण एक उपछाया चंद्र ग्रहण है, अर्थात इसे पेनुम्ब्रल चंद्र ग्रहण भी कहा जाता है। दोस्तों, जब भी ग्रहण पड़ता है तो उस ग्रहण के सूतक काल का एक खास महत्व होता है। सूतक काल में किसी भी प्रकार के शुभ कार्य नहीं किए जाते, तो वहीं कुछ चीजों का विशेष ध्यान रखना पड़ता है। पूर्ण चंद्र ग्रहण में ग्रहण लगने से 9 घंटे पूर्व सूतक काल यानी कि आरंभ हो जाता है। लेकिन दोस्तों, आने वाले चंद्र ग्रहण उपछाया ग्रहण है, इसी वजह से इसमें सूतक काल को मान्य नहीं माना जाता। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि ग्रहण का समय भारत समय अनुसार 30 नवंबर को दोपहर एक बजकर चार मिनट से शुरू होगा, यानी कि पहला स्पर्श होगा, और दोपहर तीन बजकर पंद्रह मिनट पे यानी कि मध्य ग्रास होगा, परम ग्रास जिसे कहते हैं, और शाम को पांच बजकर बाईस मिनट पे उपछाया का अंतिम स्पर्श होगा, यानी अंतिम समय होगा। दोस्तों, चंद्र ग्रहण के दौरान गर्भवती महिलाओं को विशेष सावधानी बरतनी चाहिए। हालांकि साल का अंतिम चंद्र ग्रहण उपछाया है, यानी कि पूर्ण नहीं है, इसलिए इसमें सूतक काल माल नहीं है, लेकिन फिर भी आपको इसकी सावधानियां जरूर बरतनी है। लेकिन दोस्तों, फिर भी गर्भवती स्त्रियां पूरी तरह से सावधानी अवश्य बरतें। ग्रहण के दौरान खाना ना खाएं, लिक्विड का इस्तेमाल करें, उसमें तुलसी का दल डालें और हो सके तो आग ना जलाएं, किसी की बुराई ना करें, लड़ाई झगड़े ना करें और खाना अगर आपने पहले से रख दिया तो उसमें तुलसी दल जरूर डालें। यहाँ पर तो वैसे बूढ़े बच्चों को भी छोड़कर और किसी को नहीं खाना चाहिए और खासकर स्वस्थ लोगों को। तो देखिए, इस दौरान यात्रा करने से भी बचना चाहिए। दोस्तों बता दें कि इस बार का यह चंद्र ग्रहण वृषभ राशि में लगने जा रहा है। चंद्रमा को मन का कारक माना गया है, इसीलिए इस दौरान सभी का मन अशांत हो सकता है, चिंता और मानसिक तनाव में वृद्धि हो सकती है, इसलिए धैर्य बनाए रखें और धर्म कर्म के कार्य अवश्य करें। दोस्तों, अगर हम बात करें इस ग्रहण का सभी राशियों पर क्या असर देखने को मिलेगा, तो आपको हम बताना चाहेंगे कि इस ग्रहण का असर सभी राशियों पर अवश्य देखने को मिलेगा, लेकिन कुछ राशियों पर इस का असर बहुत ही ज्यादा सकारात्मक दिखेगा, तो वहीं कुछ राशि को ग्रहण के दौरान सावधानी भी बरतनी चाहिए। तो चलिए जान लेते हैं दोस्तों कि आपकी राशि पर इस चंद्र ग्रहण का 30 नवंबर 2020 को लगने वाले चंद्र ग्रहण का क्या प्रभाव देखने को मिलेगा। तो दोस्तों बात करते हैं सबसे पहले मेष राशि की। मेष राशि वालों को इस दौरान कामों में सफलता मिलेगी। बिजनेस व्यापार में सोचे हुए कार्य भी पूरे होंगे। लोगों की मदद कर पाएंगे। बड़े मित्र यानी कि मित्रपूर्ण लोगों से मुलाकात के योग बन रहे हैं। कोर्ट कचहरी के कामों में आपको सफलता मिल सकती है। आपके इस दौरान कुछ पुराने इच्छाएं पूरी हो सकती है। वैवाहिक जीवन में आपका सुखमय रहेगा। उपाय की तौर पे बात करें तो हनुमान जी को आप पूजा करें, हनुमान चालीसा का पाठ करें, सुंदरकांड का पाठ करें और उनके मंत्रों का भी जाप कर सकते हैं। अगर हम बात करें अगली राशि की तो वृषभ राशि की, तो देखिए वृषभ राशि वाले जात को इस दौरान बड़े लोगों से आपको सहयोग मिलेगा, मुलाकात हो सकती है। आर्थिक स्थिति काफी मजबूत रहेगी। लोगों से ये संबंध सुधारने के आप कोशिश करेंगे। आत्मविश्वास आपका बढ़ेगा। बिजनेस व्यापार में जोखिम लेंगे और सफल भी रहेंगे। आने वाले महीने में आपको मान सम्मान मिलेगा। इन दिनों में आपके पुराने किए गए कामों की तारीफ और फायदा दोनों मिलेगा। उपाय की तौर पर बात करें तो आप भगवान विष्णु को पीला वस्त्र अर्पित करें और पीले धागे पे एक जारा हल्दी की गांठ अर्पित करें और पीले पुष्प अर्पित करें। बात करें अगर हम मिथुन राशि की तो कोर्ट केस में मामला, जो कोर्ट का केस या मामला कोई चल रहा था तो उसमें आपको सफलता मिलेगी। साझेदारी के कामों में आपको फायदा होगा। आने वाले महीने में कुछ ऐसे काम शुरू कर सकते हैं आप जिससे आपको फायदा होगा और आपका मान सम्मान भी बढ़ेगा। इन दिनों में आप धन संपत्ति के मामलों में भी आप भाग्यशाली हो सकते हैं। पुरानी बीमारियों से आपको निजात मिलेगी। उपाय के तौर पर बात करें तो आपको ओम गण गणपते नमः आपको मंत्र का जाप करना है और आपको ग्यारह दूर्बा यानी कि माला बना लें या दूर्बा चढ़ा दें और इसे मंत्र को ग्यारह बार जरूर बोलकर आप घर से बाहर निकलें तो हर कार्य में सिद्धि होगी। बात करें कर्क राशि की तो कामों में आपको सफलता मिलेगी। किसी नेता, अधिकारी या बड़े आदमी से मुलाकात होने से आपको फायदा होगा। आप इस दौरान भावुक भी रहेंगे। रुके हुए काम भी आपके पूरे होंगे। बीमा, शेयर या कि किसी तरह के विदेश से आप विदेश निवेश में आप व्यस्त रह सकते हैं। खरीदारी में भी आपका समय बीतेगा। सोसाइटी में आपकी इज्जत बढ़ेगी। आपके यानी कि उपाय के तौर पर बात करें तो देखिए इस समय आपको गाय को हरे यानी चारा खिलाना है, हरे घास खिलाने हैं और एक रोटी यानी कि उसमें शहद मिला के या तो आप घी मिला के जरूर खिलाएं।
ये आपके लिए काफी शुभ रहने वाला है। सिंह राशि की बात करें तो देखिए, सिंह राशि वाले जातकों पारिवारिक विवाद आपके खत्म होंगे, रुका हुआ पैसा, उधार पैसा आपको मिलेगा। बिजनेस में स्थिरता आपके सुधर जाएगी, आपके इससे फायदा होगा, समाज में आपका सम्मान मिलेगा। संपत्ति के विवाद ये जो चल रहे थे किसी के मदद से पूरे हो जाएंगे। नौकरी और बिजनेस में स्थितियां आपके फेवर में रहेंगे। उपाय के तौर पर बात करें तो आपके राशि के स्वामी सूर्यदेव हैं, तो एक लोटा जल लाल फूल डाल के जरूर चढ़ाएं, ये आपके लिए काफी शुभ रहने वाला है। बात करें अगर हम कन्या राशि की तो देखिए, कन्या राशि वाले जातकों को अचानक धन का लाभ होगा। लॉटरी सट्टा शेयर मार्केट से लाभ हो रहा है और आपके रुके फंसे हुए धन प्राप्त होंगे। राजनीति से जुड़े हुए तो जबरदस्त लाभ होगा, नई जिम्मेदारी मिलेगी। वहीं आप अपने बिजनेस का विस्तार करेंगे और आपको इस समय धन दुगना लाभ होता हुआ दिखाई देगा और आपके जीवन साथी का सहयोग प्राप्त होगा और इसमें शत्रु विरोधी आपका कुछ नहीं कर सकते हैं। और जो आपके पार्टनर के साथ संबंध है उसमें सुधार हो रहा है। पारिवारिक जीवन में बहुत अच्छा समय व्यतीत करते नजर आएंगे। दोस्तों, किसी का सहयोग प्राप्त होगा। नए काम करने से आपका मन बना सकते हैं। एक्स्ट्रा इनकम के योग है। बिजनेस में भी आपको फायदा हो सकता है। उपाय के तौर पर बात करें तो देवी लक्ष्मी को आप कमल या लाल फूल अवश्य चढ़ाएं और आप यहाँ पर विष्णु सहस्त्र स्तोत्र का पाठ करें, आपके लिए शुभ रहेगा। बात करें अगर हम तुला राशि की तो संतान पक्ष से आपको शुभ समाचारों की प्राप्ति हो सकती है। रोजमर्रा के काम आसानी से आपके पूरे होंगे। स्वास्थ्य में आपको ठीक रहेगा। सोचे हुए आपके काम पूरे होंगे। किसी प्रिय दोस्त से मुलाकात भी हो सकती है। उपाय के तौर पर बात करें तो शिवलिंग पर आप चावल और थोड़ा सा दूध मिल जाए, नहीं तो जल और आप मिश्री जरूर चढ़ाएं और आप यहाँ पर शिवलिंग को अभिषेक भी करें। गाय के दूध से करें तो ज्यादा अच्छा रहेगा। वृश्चिक बात करें अगर हम वृश्चिक राशि की तो ऑफिस और फील्ड में यानी कि इन दोनों क्षेत्रों में कुछ लोगों से आपको मदद मिलती नजर आएगी। सोचे हुए काम पूरे होंगे और संतान से सहयोग मिल सकता है। अचानक धन का लाभ होने से योग बन रहे हैं। अधूरे काम आपके पूरे होने के चांस ज्यादा है। उपाय की बात करें तो चींटियों को आटा और शक्कर मिलाकर डालें। बात करें अगर हम धनु राशि की तो दोस्तों भाइयों का सहयोग मिलेगा। आप बहुत ही से सही यानी शौक पूरे नजर होंगे, जो आपके शौक है वो पूरे होते नजर आएंगे। लेकिन दोस्तों साथ ही साथ भोग विलासता पर आपके खर्च भी बढ़ सकते हैं। जीवन में कुछ अच्छे और सुखद बदलाव लाने वाले ये समय रहेगा। आपके बहुत से रुके हुए काम पूरे होंगे। उपाय के तौर पर बात करें तो पीपल पर जल चढ़ाएं और एक दीपक जलाएं और काली उड़द काला तिल तीन बार उल्टे बार के पीपल की जड़ पे डाल दें। बात करें अगर हम मकर राशि की तो आपको धन का लाभ होगा। साढ़े साती से छुटकारा मिलेगा। रोजमर्रा के काम से पूरे होंगे। अब चूंकि साढ़े साती का छुटकारा इसलिए कि शनि का प्रभाव कम होगा इस दरमियान। फालतू खर्च में भी आपको राहत मिलेगी और इन दिनों आपके कुछ योजनाएं पूरी हो सकेंगी, लेकिन दुर्घटना चोट चपेट लग सकती है, सो सावधान रहें। नुकसान हो सकता है, किसी को कर्जा उधार ना दें और आपको फायदा तो होगा लेकिन किसी को कर्जा उधार ना दें। संतान से आपको सुख प्राप्त होगा। उपाय के तौर पर बात करें तो सुहागिन महिला को लाल चूड़ियां और लाल सिंदूर भेंट करें।
और शनि स्तोत्र का पाठ करें। अगर कुंभ राशि की बात करें तो उधार दिया हुआ पैसा वापस मिल सकता है, निवेश से फायदा हो सकता है। इस दरमियान निवेश किया हुआ पैसा वापस आ सकता है। आप अपने काम में लोगों को प्रभावित करते नजर आएंगे। रोजमर्रा के काम में पूरे आपके सहयोग होंगे। साथ ही कुछ जरूरी काम से आपको फायदा मिल सकता है। उपाय के तौर पे बात करें तो भगवान श्री गणेश को आप दुर्वा की माला अर्पित करें, पीले हल्दी अर्पित करें, पीले हल्दी का टीका लगाएं। बात करें अगर मीन राशि की तो आपको धन का लाभ होगा। रोजमर्रा के काम पूरे होते नजर आ रहे हैं और आपके घरेलू कामकाज में व्यस्तता दिखाई देगी। आपकी नई योजनाएं पूरी हो सकती है। आप कोई नई योजनाओं से फायदा ले सकते हैं। संतान से सुख मिलता नजर आएगा। साथ में कुछ लोगों से जरूरी काम में आपको मदद मिल सकती है। उपाय के तौर पे बात करें तो गरीबों को अन्न दान करें और इसमें ठंड का मौसम मौसम है तो ऊनी कपड़े दान करें और गुड़ तिल का दान करें, ये आपके लिए शुभ रहेगा। तो दोस्तों ये जो चंद्र ग्रहण है 30 नवंबर 2020 का, इन सभी राशियों पर, कुछ राशियों पर अच्छा और कुछ राशियों पर इसका यानी कि बुरा प्रभाव देखने को मिल रहा है। तो दोस्तों इस चंद्र ग्रहण में जो सावधानियां हैं वो भी बरतनी चाहिए और सूतक काल भी हमने बताया है। तो दोस्तों आपसे अनुरोध है कि कमेंट बॉक्स में सच्चे दिल से जय माता दी अवश्य लिखें और दोस्तों जाते जाते वीडियो को लाइक जरूर करिए, नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और इसे शेयर करिए। जय।